आज मैं आपके साथ बहुत ही खास वीडियो शेयर कर रही हूँ। आज मैं आपको बताऊंगी कि आप दूध की मलाई से Butter, घी, पनीर और मावा कैसे बनाकर तैयार कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं ये यूज़फुल वीडियो। ये मैंने दूध की मलाई ली है। मेरे घर जो दूध आता है उसकी ये 7 दिन की मलाई है। मलाई को हमेशा मैं फ्रीज़र में स्टोर करती हूँ, जिससे वो बिल्कुल ख़राब नहीं होती, इसमें स्मेल नहीं आती है। तो मलाई को ये मैंने फ्रीज़र से बाहर निकाल लिया है।
इसे मैंने फ्रीजर से आधा घंटे पहले बाहर निकाल लिया था और अब हम इस मलाई का Butter निकालेंगे। तो जो मलाई है उसे मैंने एक बड़े बर्तन में ट्रांसफ़र कर लिया है और अब हम क्या करेंगे, हमें कोई भी चम्मच, विस्क या फिर एक फॉक ले लेना है और इस तरीके से इस मलाई को फेंटना है। ये देखिए, इस तरीके से बहुत ही अच्छी तरीके से हम इसे मिक्स करते हुए फेंटेंगे। और ये देखिए, अब आपको इसमें डाल देना है आइस क्यूब्स। तो मैंने इसमें डाल दिए हैं 4-5 आइस क्यूब्स और अब हम इसे अच्छी तरीके से फेंटेंगे। आइस क्यूब्स और ठंडा पानी डालने से इसमें बहुत जल्दी Butter निकल आने लगता है। और ये देखिए, आपको बहुत ज़्यादा मेहनत नहीं करनी पड़ेगी, बहुत ही आसानी से जल्दी से Butter निकल आएगा।
अभी मैंने इसमें फ्रिज का थोड़ा ठंडा पानी डाल दिया है और इसे अच्छे तरीके से फिर से हम चलाएंगे। इस तरह बहुत आसानी से Butter निकल आता है। आपको कोई भी मिक्सी का जार वगैरह भी गंदा करने की ज़रूरत नहीं होती है। बहुत ही आसानी से ऐसे Butter निकल जाता है। ये देखिए, Butter निकलने लग गया है। अभी मैं इसमें थोड़ा सा ठंडा पानी और डाल दूँगी, जिससे बहुत ही अच्छे से ये Butter निकल आएगा। आप इसमें सर्दियों के दिनों में हमेशा थोड़ा गर्म पानी डालें और गर्मियों के दिनों में हमेशा ठंडा पानी डालें, फ्रिज का ठंडा पानी डालें, तो इससे बहुत आसानी से Butter निकल आता है। ये देखिए, आपको मुश्किल से 2.5 से 3 मिनट का समय लगेगा और बहुत ही अच्छा Butter निकल के तैयार हो जाएगा। ये देखिए, जो मलाई है उससे Butter निकल चुका है। तो बस इस Butter को हम निकाल लेते हैं। बहुत ही बढ़िया तरीके से Butter तैयार हो चुका है। अब आप इस Butter को हाथों से इस तरह एक साथ कर लें, इसे कलेक्ट कर लें एक जगह पर। ये देखिए, सारा Butter हमने एक तरफ कर लिया है। तो बस अब इस Butter को हम निकाल लेंगे। इसे हाथों में लेकर इस तरीके से थोड़ा सा निचोड़ लें ताकि इसमें से जो पानी है वो सब निकल जाएगा। और अब इसे एक अलग बर्तन में रखते जाएं। इसी तरह आप सारा Butter निकाल कर तैयार कर लें। ये देखिए, अब जो Butter आपने निकाला है उसे आप चाहें तो 2-3 बार पानी से धो सकते हैं। तो यहाँ पर ये देखिए, सारा Butter हमने निकाल लिया है। और अब ये जो आपके पास ये बचा है ना, इसे हम फेंकेंगे नहीं, इसका इस्तेमाल हम पनीर बनाने के लिए करेंगे। तो इससे पनीर कैसे बनेगा वो मैं आपको अभी बताऊंगी। तो ये देखिए, ये तो Butter हमने निकाल लिया है, इससे हम घी बनाएंगे और जो हमारे पास पानी पूरा बचा है उससे हम पनीर बनाएंगे। तो यहाँ गैस पर रखी है एक कढ़ाई, इसमें डाल दिया है 1 कप दूध और दूध को हम गर्म कर लेते हैं।
और अब जब दूध में उबाल आने लग जाएगा तब हम इसमें वो मिल्क डाल देंगे जो Butter निकालने के बाद बचा है। Butter मिल्क इसमें डाल देंगे, ये हमने डाल दिया। और बस अब हम इसे अच्छी तरीके से गर्म करेंगे। और जब ये गर्म हो जाएगा तो हम इससे पनीर बनाएंगे। पनीर बनाने के लिए आप चाहें तो विनेगर का इस्तेमाल कर सकते हैं या फिर नींबू का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। अब ये गर्म हो गया है अच्छी तरीके से, तो मैंने गैस का फ्लेम ऑफ कर दिया है और अब मैं पनीर बनाने के लिए यहाँ पर विनेगर का इस्तेमाल करूँगी। अब ये मैंने दो चम्मच विनेगर लिया था जिसमें दो चम्मच पानी डाल लिया और इस मिक्स को तैयार कर लिया। अब इसे हमें इस दूध में डाल देना है और ये देखिए डालते ही हमने जैसे ही इसे हिलाया है और ये देखिए ये हमारा पनीर फट चुका है। इससे पानी पानी सा अलग हो गया है और जो छेना है वो अलग हो चुका है। ये देखिए ये हरा हरा सा पानी अलग हो गया और छेना अलग हो गया। तो बस अब हम पनीर निकाल लेते हैं। तो यहाँ एक बर्तन लिया है, इसके ऊपर एक छलनी लगाई है और ये हम लगा देंगे इसके ऊपर कॉटन का कपड़ा। कपड़े को पहले अच्छी तरीके से पानी से गीला कर लें और तब इसका इस्तेमाल करें, इससे पनीर कपड़े में नहीं चिपकेगा। और अब ये हमने इसमें डाल दिया है पनीर। और अब ये जो पानी निकला है इसे भी हम नहीं फेंकेंगे, इसका इस्तेमाल हम आटा लगाने में, सब्ज़ी वगैरह बनाने में या कढ़ी वगैरह बनाने में कर सकते हैं। अब ये जो पनीर है इसे हमें पानी से अच्छी तरीके से धो लेना है ताकि इसे इसमें विनेगर का खट्टापन बिल्कुल भी ना रहे। तो इसे अच्छी तरीके से ऐसे वॉश कर लें। अगर आप नींबू का इस्तेमाल कर रहे हैं तब भी पनीर को ऐसे वॉश ज़रूर कर लें। तो यहाँ पर हमने इसे अच्छी तरीके से धो लिया है। तो बस अब आपको क्या करना है, इसे धोने के बाद इस कपड़े में इसे इस तरीके से उठाएंगे और अब इसका पानी जो है वो हम निचोड़ लेंगे। तो ये देखिए इस तरीके से कपड़े को घुमाकर इसका पानी निचोड़ लें। और अब आपको क्या करना है, अब आपको इस पनीर के ऊपर थोड़ा सा वज़न रख देना है ताकि इसे ये बहुत ही बढ़िया तरीके से सेट हो जाए। तो ये देखिए अब मैं इसके ऊपर वज़न रखूँगी। मैंने इसे एक प्लेट में रख दिया है और ये मैंने भारी चावल का डब्बा इसके ऊपर रख दिया है। बस हम पाँच से सात मिनट के लिए इसे इस तरीके से छोड़ देंगे और पाँच सात मिनट बाद ही आपका पनीर बनके तैयार हो जाएगा। क्योंकि बहुत ज़्यादा पनीर नहीं है, थोड़ा सा ही है, तो पाँच सात मिनट में बन जाएगा। अब देखिए पाँच सात मिनट बाद मैंने इसे निकाला है, बहुत ही बढ़िया पनीर तैयार हो चुका है। अब इसका इस्तेमाल आप सब्जी, पराठे वगैरह बनाने में किसी में भी कर सकते हैं। अब ये देखिए जो हमने Butter बनाया था उससे हम घी बनाएंगे। तो इसे मैंने गैस पर रख दिया है। गैस का फ्लेम मैंने मीडियम हाई रखा है और मीडियम हाई फ्लेम पर इसे अच्छी तरीके से पिघलने दें। ये देखिए जो Butter है वो पिघल चुका है और हमें अब गैस का फ्लेम मीडियम रखना है और मीडियम फ्लेम पर लगातार चलाते हुए इस घी को बना लेना है। बहुत ही जल्दी घी बन जाएगा, कोई ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। बस इसे लगातार चलाते रहें।
अब ये देखिए, जो Butter था उससे घी निकलने लगा है। अब हम इसे लगातार चलाते हुए ही इसी तरीके से थोड़ी देर पकाएंगे ताकि इसे जो हमारा घी है लंबे समय तक हम उसे स्टोर कर सकें, वो बिल्कुल भी ख़राब ना हो। अब ये देखिए, घी बन चुका है और नीचे ये जो घी में बैठा हुआ है ये मावा है। तो इस तरह अब हमने ये घी बना लिया और मावा भी बन गया। तो बस अब ये घी अच्छी तरीके से पक चुका है। तो अब मैं गैस का फ्लेम ऑफ कर दूंगी और इसे छान लूँगी। जब ये घी थोड़ा सा ठंडा हो जाए तभी छानें। अगर आप गरम-गरम घी को कांच के बर्तन में छानेंगे तो कांच के बर्तन का टूटने का डर होता है। तो अगर आप गरम घी छान रहे हैं तो इसे स्टील के बर्तन में छानें। अब देखिए, ये जो छलनी में बचा है ना, ये है मावा। इसका इस्तेमाल आप कोई भी मिठाई वगैरह बनाने में कर सकते हैं या फिर सब्जी वगैरह में आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। तो देखिए, घर के दूध की ही मलाई से हमने कितनी सारी चीज़ें बना ली। Butter बना लिया, पनीर बना लिया, घी बना लिया और मावा भी तैयार कर लिया। तो है ना ये वीडियो बहुत ही काम की। हमने किसी भी चीज़ को वेस्ट नहीं किया, सारी चीज़ों का बहुत ही अच्छा यूज़ किया है। अब इस घी को पूरी तरह ठंडा होने दें, उसके बाद किसी कांच या स्टील के कंटेनर में स्टोर करें। वीडियो को लाइक, कमेंट और शेयर करना ना भूलें। चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें।